Hello everyone, welcome to my channel online biology tutorials और यह है वीडियो 2 चैप्टर 11 का अगर आपने वीडियो 1 नहीं देखा तो पहले आप वीडियो 1 देखो because उसमें इंट्रोडक्शन बताया गया है फिर आपको यह वीडियो बहुत अच्छे से समझ जाएगा इस वीडियो में हम बात करेंगे रेस्ट्रिक्शन एंडो न्यूक्लियेजिस की ओके एंडो न्यूक्लियेजिस की अब एंडो न्यूक्लियेजिस नाम से पता लग रहा है कि यह एक एंजाइम के बारे में बात कर रहे है क्योंकि आप देखो लास्ट में वर्ड आ रहा है एसी एस तो हमने लास्ट वाला इस इस लिए लगाय because हम plural दिखाना चाहते थे जब भी किसी term basically bio की term में ending ASE से हो रही हो तो that means यह ASE define करता है कि यह किसी enzyme का name है अब endonuclease की functioning से भी पहले हमें यह पता होना चाहिए कि nucleases क्या होते हैं nucleases वो enzymes होते हैं जो nucleic acid पे काम करते हैं अब nucleic acid दो types का होता है DNA या फिर RNA ठीक है हमने क्योंकि चैप्टर पढ़ रहे हैं biotechnology जिसमें हमें genetic engineering करनी है और मैंने पिछले वीडियो में आपसे कहा भी था कि genetic engineering में हम DNA और RNA पे काम करेंगे राइट यह जो nucleases हैं वो काम करेंगे nucleic acid को तोड़ने का अब यह जो nucleases होते हैं यह दो type की हो सकते हैं exonucleases और endonucleases अब exo और endo में फरक क्या है exo वो है यहाँ पे देखो आप यह exo आ रहा है यहाँ पे आ रहा है endo so exo जो है वो DNA को कहां से काटेगा edges से काटेगा और यह कहां से काटेगा endonucleases यह अंदर से काटेगा अब दोनों का हम एक बारी illustration देखेंगे ताकि हमें समझ में आ जाएं मान लो बच्चो यह है हमारा DNA यह हमारा है 5 प्राइम end यह हो गया हमारा 3 प्राइम end यह हो गया 3 प्राइम यह हो गया 5 प्राइम because DNA anti-parallel होता है ठीक है अब अगर मैंने DNA को end से काटा end से काटने का मतलब है मैंने इसे यहाँ से काट दिया यहां से काट दिया, यहां से काट दिया, जहां मैं ग्रीन मार्क लगा रही हैं, तो यह वाला काम कौन करेगा, एग्जो न्यूकलियेज, यानि हम DNA को एजिस से काट रहे हैं, अब हम एंडो न्यूकलियेज समझते हैं, यह हमारा DNA का एक स्ट्रैंड है, 5 to 3 प्राइम, यह हमा DNA का दूसरा स्ट्रैंड है, 3 to 5 प्राइम, मान लो कि हमारी जीन ओफ इंड्रेस कहीं, यहां पे DNA पे बीच में लगी हुई है, अब हमें इसको कट करना है, तो हमें DNA बीच में से ही तो कट करना पड़ेगा, अब बीच में से काटने के लिए, हमें जो एंजाइम्स की जरूर बात होगी, उनका नाम होगा, एंडो नुकलियेज, तो अंदर से जो काटे वो एंडो, बाहर से या किनारों से जो काटे या एजिस से जो काटे वो एक्जो नुकलियेज, अब इस चैप्टर में, बेसीकली, जादा तर हमारी जो जीन ओफ इंट्रेस्ट है, वो DNA के बीच म हम बात करेंगे, रेस्ट्रिक्शन एंडो नुकलियेज की, सबसे पहले, रेस्ट्रिक्शन एंडो नुकलियेज जो डिस्कावर हुआ था, वो हुआ था हिंड 2, अब उसके बाद जो आपको NCRT में दिया हुआ है, वो है ECO-R1, कि कैसे ECO-R1 पे उन्होंने आपको पूरी बात समझाई हुई है, कि सबसे पहले तो रेस्ट्रिक्शन एंडो नुकलियेज की नेमिंग कैसे करते हैं, सो नेमिंग करने के लिए आपको एक बात अच्छे से समझनी होगी, कि यहाँ पर जो पहला E है, यह डिफाइन कर रहा है, जीनस को, और यहाँ पे जो जीनस है, व क्या बता रहा है आपको, यह आपको CO बता रहा है, स्पीशीज का नाम जो की को लाए है, सो हमने फर्स लेटर किस से लिया, जीनस से, हमने सेकंड एंड थर्ड लेटर किस से लिया, स्पीशीज से, ठीक है, तब ही तो यह बना, हमने यहाँ से फर्स लेटर लिया, यह हो गय CO को और यह हमने देख लिया यहां पे कि यह हमारा E को जो है हमने पढ़ लिया क्या है अब यह R क्या है R Y 13 उस strain का नाम है जिसमें से यह restriction endonuclease निकाला गया है तो हमने इसका भी ले लिया first letter तो अब तक हमारा यह बन गया E को R और अब यह 1 क्या है कि इस strain में से पहला enzyme निकाला गया इसलिए उसका नाम आ गया 1 इसलिए अब यह बन गया हमारा E को R 1 How naming of restriction endonuclease is done this question is quite frequent in the examinations तो पहला letter genus के लिए दूसरे दो alphabets आपको लिये है species से उसके बाद जो R लिया है वो strain का नाम है और last में जो लिया गया है वो आपका Roman number 1 है means वो define कर रहा है order अब कैसे restriction endonuclease act करते हैं restriction endonuclease को काम करने के लिए एक sequence चाहिए होती है जिसे हम कहते हैं palindromic sequence ओके यानि अगर मैं किसी DNA को काटना चाहती हूँ अंदर से तो उस DNA के पास palindromic sequence होनी चाहिए अब palindromic sequence क्या होती है जो हम right से left से right पड़े या right से left पड़े वो हमें same meaning दे ठीक है palindromic sequences अगर हम DNA की context में बात कर रहे हैं तो अगर हम bases left to right side जा रहे हैं तो भी same हो right से left side आ रहे हैं तो भी bases same हो इसको हम एक simple English के word से पड़ते हैं r a m a r अब आप ध्यान से देखो जब आप left से right जा रहे हो तो ये रमर है और अगर आप जा रहे हो right से left तो भी इसका sense क्या है पीछे से आप लिखना शुरू करो r फिर a फिर m फिर a और फिर say r right सो आप दोनो directions में जाओ आप ऐसे जाओ या आप ऐसे जाओ ये same meaning दे रहे हैं right सो अभी हम देखते हैं सो ये जो sequence DNA पे होती है palindromic sequence उसको हम कहते हैं recognition sequence exam में आप से पूछ सकते हैं what is the recognition sequence of eco r1 सो आपको याद रहे कि इसकी recognition sequence है gart tc हम DNA की बात कर रहे हैं तो of course हम यहाँ पे basis की बात करेंगे ये हैं हमारा 5,2,3 प्राइम और इसी की तरह जो हमारा दूसरा strand होगा वो anti-parallel होगा तो इसलिए उस पे sequence होगी ये right अब आप ध्यान से देखो ये palindromic है या नहीं देखो अगर आप चल रहे हो left से right तो आ रहा है gart tc अगर आप उल्टा चल रहे हो तो gart tc आ रहा है g a a t t c that means ये हमारी palindromic sequence है यानि जब dna में ये sequence आएगी और ये palindromic होगी और अगर हमने वहाँ पे e को r1 डाल दिया तो वो इस sequence को पहचानेगा और वो इसे तोड़ेगा g और a के बीच में तो यहाँ पर जो मैंने आपको red arrows लगा के दिखाई है basically ये क्या होती है recognition site यानि recognition site का मतलब है यहाँ से ये sequence आपकी तूट जाएगी so recognition sequence और recognition site में confused नहीं होएगा recognition sequence palindromic होती है और जहाँ से actually enzyme cut करेगा वो recognition site है अब क्या करेंगे अब ये कैसे cut करता है वो भी हमें देखना है अब ये यहाँ से अलग होगा ठीक है ये यहाँ से अलग होगा so जो अलग होने वाली sequence है ये इसके साथ जुड़ जाएगा ऐसे और बाकी की जो ये वाली sequence है ये अलग हो जाएगी अब हम इसे लिखके देखते है आपको ये भी बनाना आना चाहिए तो अगर मैंने यहाँ पे E को R1 डाल दिया तो मुझे क्या मिलेगा 5 प्राइम G मैंने लिखना है क्योंकि G के बाद अगली sequence we cannot write because यहाँ से उसकी ये recognition site है नीचे क्या बचा C, T, T, A, A ओके यहाँ पे हम लिखेंगे 3 प्राइम क्योंकि हम आगे यहाँ पे A के बाद sequence नहीं लिखेंगे क्योंकि वो दूसरे पार्ट के साथ चली गई और यहाँ दो टुकड़े हो गए है अब देखो यहाँ पे क्या बचा A, A, T, T, C और यहाँ नीचे क्या बचा G, यहाँ पे हम लिखेंगे ends यह हो गया हमारा 3 प्राइम यह हो गया हमारा 5 प्राइम इस तरीके से टुकड़े के बाद आपको क्या मिलता है आपको मिलते है sticky ends अब यह question आता है what are sticky ends आप यहाँ पे देखो left और right side में यह चार bases ऐसे हैं जो अपने respective base bearing rule के साथ नहीं complimentary basis के साथ अटाच नहीं है ऐसा ही यहाँ पर भी है because यह तूट गया है बीच में से DNA का structure तो इन चार bases को हम overhangs कहते हैं अब यह overhangs हमारे जब produce होते हैं तो ऐसे DNA के टुकडो को ऐसे DNA के pieces को हम sticky end कहते हैं आपको recognition sequence ECO-R1 की याद होनी चाहिए because exam में sticky ends बनाने को आ सकते हैं so sticky ends are the small stretches of DNA that contains overhang अब देखो अगर हम इन टुकडो को पास पास लेके आएं with the help of enzyme ligase so यह दोनों टुकडे फटा फटा आपस में एक दूसरे से जुड़ जाएंगे देखो यह bond बहुत ही जादा strong होगा क्योंकि T A के साथ जुड़ेगा यहां पे भी T A के साथ जुड़ेगा यहां पे A T के साथ जुड़ेगा यहां पे यह T के साथ जुड़ेगा और यह covalent bond होंगे जो की बहुत जादा strong होंगे इसी तरीके से I'll tell you one more sequence and that is of balm H1 okay balm H1 हम इसकी naming पे नहीं जाएंगे यह भी एक bacteria से लिये जाने वाला restriction endonuclease है यहां पे बस आपको balm पता होना चाहिए किस के लिए है so balm जो है B जो है वो bacillus के लिए है और am है amylo amylolecu fascians ओके यह आपका species का नाम है इतना लेंदी बस आपको एक idea होना चाहिए आपको learn करने की जरूरत यह बिलकुल नहीं है अब इसकी जो recognition sequence होती है balm H1 की वो होती है G G A T C C यहाँ पे आप लिखोगे 5 प्राइमेंट यहाँ पे होना चाहिए आपका 3 प्राइमेंट अब यहाँ पे आप complementary base pairing के साथ लिख लोगे G mind करेगा C के साथ T हो जाएगा A हो जाएगा G हो जाएगा G हो जाएगा आप बाद में check भी कर सकते हो कि palindromic sequence बन गई है या नई हमने चला G G A T C C यहाँ पे देखो G G A T C C ठीक है अब इसकी जो recognition site होगी वो है G के बीच में और इधर से इसके बीच में अब आपने क्या करना है simple इसका part कर देना है और sticky end बना लेने है आप वीडियो को यहाँ pause भी कर सकते हो और थोड़ी देर बाद जब आपके sticky end बन जाएंगे तब आप play करके check करना कि आप sticky end बना पा रहे हो या नहीं अब यह यहाँ पे हो जाएगा G यहाँ पे हो जाएगा C C T A G यहाँ पे आप लिखोगे 3 प्राइमेंट ओके और यहाँ पे जो बचा हुआ पीस है उपर का वो आजाएगा G A T C C 3 प्राइम यहाँ पे G यहाँ पे हो जाएगा आपका 5 प्राइम अब हमें इसमें ओवरहेंग दिखाई दे रहे हैं यह है हमारा ओवरहेंग यह है हमारा ओवरहेंग इसलिए हम इसको नाम देंगे क्या Sticky Ends ओके सो restriction endonucleae से हम gene of interest और plasmid दोनों को एक ही restriction endonucleae से treat करेंगे और sticky end बनाएंगे एक बड़ी sticky end हम अच्छे से समझ जाएं फिर उसके बाद हम next part पढ़ेंगे अब यहाँ पे एक discussion आता है blunt end क्योंकि हर restriction endonucleae sticky end नहीं बनाता सो अब हम यहाँ पढ़ेंगे blunt ends क्या होते हैं यहाँ पे मैं एक restriction endonucleae ले रही हूँ जिसका नाम है समावन अब यह समावन कहां से आया यहाँ पे S से मतलब है सेरेशिया यह जीनस का नाम है हम इसे underline करेंगे और इसकी species का नाम है मार सेसेंस ओके सो मार सेसेंस में से हमने केवल में लिया अब इसकी जो recognition sequence है वो है G, C, C, C G, G, G यहाँ पे हम लिखेंगे 5 प्राइम यह हमारा हो जाएगा 3 प्राइम complimentary base pairing के साब से हम नीचे वाली इसकी sequence बना लेंगे जो की हो जाएगी G, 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 C, C, C यहाँ पे हो जाएगा 5 प्राइम यहाँ पे हो जाएगा 3 प्राइम सो recognition sequence हमने बना ली अब इसका जो recognition site है वो asymmetrical नहीं है आप ने आप जो है आप वीडियो को rewind करके check कर सकते हो कि जो हमने अभी तक दो restriction endonuclease पड़े थे उनकी recognition site asymmetrical थी वो बीच में से कहीं first base के बाद cut कर रहे थे बट यहाँ पे symmetrical cut है symmetrical क्यों क्योंकि left side भी 3 bases आ रहे है और right side भी 3 bases आ रहे है अब हम इसे बना के देखते हैं फिर आपको ज़्यादा clear होगा यह हुआ हमारा 5 प्राइम CCC यहाँ पे हमारा 3 प्राइम GGG यहाँ पे देखो बची हुई sequence इधर हो गई और यह हमारा आया CCC यह हुआ हमारा 5 प्राइम यहाँ पे कोई overhangs नहीं दिखाई दे रहे हैं overhangs बिल्कुल absent है so अगर restriction endonuclease को treat करने के बाद अगर आपको overhangs नहीं दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब आपको blunt ends मिल रहे हैं किसी किसी DNA में specific recognition sequence होता है तो scientist को use करना पड़ता है यह restriction endonuclease बस इस restriction endonuclease को use करने के बाद भी उनका काम खतर नहीं होता क्योंकि उन्हें overhangs चाहिएं उन्हें overhangs चाहिएं तो वो कौन सा additional enzyme इसके बाद use करते हैं उसका नाम होता है terminal transferases terminal transferases नाम से समझा रहा है कि किनी basis को terminal यानि edges पे end करेंगे तो अगर अब यह sequence जैसे बन गई है अगर मैं इसमें कुछ sequence आड करना चाहूं तो यह मेरे बन गई overhangs राइट जब भी हम कभी ऐसा restriction endonuclease यूज करते हैं जो blunt end बनाता है तो scientist उसके बाद एक additional enzyme और यूज करते हैं जिसे हम terminal transferases कहते हैं अब आपकी बुक में क्योंकि हिंद 2 दिया हुआ है हिंद 2 was the first restriction endonuclease that was discovered तो एक बारी हम इसकी sequence की decognition sequence की बात कर लेते हैं जो की होती है GTC GAC आप इसकी आप complementary sequence बना लो आप video pause करो फिर से और खुद sequence बनाओ और फिर tally करना की आपकी sequence मेरे से match हो रही है या नहीं यहाँ पे आपको recognition site जो है वो पता होनी चाहिए pause करने से पहले और हम इसकी नीचे वाली sequence भी लिख लेते हैं 3, 2, 5, prime end की और वो हो जाएगी यह ठीक है अब आप देखो यह palindromic है या नहीं यह यह palindromic है और इनकी recognition sequence यहाँ लाए करती है जब हम इसको treat कर लेंगे हिंद 2 से तो हमारे पास जो sequence आएगी वो होगी यह c a g यहाँ पे होगा हमारा 3 prime end और यहाँ पे होगा हमारा g a c 3 prime end और यहाँ पे होगा c t g 5 prime end ध्यान से देखो और मुझे बताओ कि आपको क्या इस में sticky end मिल रहे हैं या blunt end मिल रहे हैं ओके आप वीडियो को यहाँ pause कर भी सकते हैं answer जानने के लिए ओके you can pause it here I'll speak just now ओके so यहाँ पे हमें sticky end नहीं मिल रहे है क्योंकि हमें कोई overhang structure नहीं दिखाई दे रहा so हिंद 2 से अगर आप DNA को treat करते हो तो आपको मिलते हैं blunt ends इसका मतलब है आपको यहाँ पे terminal transferases से भी treat करना पड़ेगा overhang बनाने के लिए वरना आप experiment नहीं कर पाओगे अब हम इसके आगे पढ़ेंगे कि कैसे अब हम experiment proceed करेंगे राइट उससे पहले मैं आपको मैंने वीडियो में बीच में भी बताया था आपको एक बारी फिर बता देती हूँ यहाँ पर कि जो हमारी gene of interest है यानि जिस DNA से हमें काम करना है और जो हमने vector use करना है राइट आप plasmid को vector की तरह use करते हैं plasmid में औरी site होती है इसलिए हमने उसे use करा क्योंकि हमने उसमें gene of interest introduce करनी है अब आप example लो किसी को malaria होता है तो वो vector के through आता है vector मतलब female end of lease के through plasmodium अंदर आता है plasmodium directly तो हमारी body में नहीं आता ना इसी तरीके से हम vector कहेंगे bacteria को जिसके अंदर recombinant DNA होगा right this is very important so vector जो है वो हमारा recombinant DNA को लेके किसके अंदर जाता है host के अंदर जो हमारा chapter में E.coli है यहाँ पे हम restriction endonuclease की बात कर रहे हैं आपको बहुत अच्छे से ये बात पता होनी चाहिए कि restriction endonuclease, plasmid और gene of interest के लिए one ही होगा so with the same restriction endonuclease आप दोनों को treat करोगे अगर आप E.coR1 यूज कर रहे हो तो E.coR1 आप gene of interest वाले DNA के लिए भी यूज करोगे आप plasmid के लिए भी यूज करोगे क्योंकि इस case में इनके जो sticky ends बनेंगे अगर हम उन दोनों को पास लाएं, ligase की help से तो वो आपस में covalent bond बना लेंगे DNA का एक टुकड़ा जो sticky end वाला gene of interest का है वो plasmid के साथ जुड़ जाएगा और इस case में हमारा covalent bond बहुत strong होगा और वो covalent bond जो है बर्थ देगा किसको recombinant DNA को blunt ends और sticky end produce करने वाले restriction endonucleases के नेम और gene of interest और plasmid के लिए एक ही restriction endonuclease होगा ये सारी बाते आपको अब तक clear हो जाने चाहिए अगर नहीं clear हो तो you can write in the comment section I will definitely get back to you I hope you like this video please share it with your friends thank you